क्या आपका अफ़तार और नावीज में डिफरेंस पता है वैल तो अफ़तार की पांच उंगलियां और साथ में आइब्रोस भी बन नावीज की चार उंगलियां होती हैं और इनके आइब्रोस भी नहीं होती और साथ ही अफदार्स की चेस्ट और आंस भी चोड़ी होती हैं ताकि नावी के मुकाबले देखने में ज्यादा मस्किलर भी लगी और अगर आपने ध्यान दिया होगा तो फाइनल बैटल के दुरान नाइतरी की चेस्ट पर एक वाइट हैंड प्रिंट बना होता है लाइक डिरेक्टिंजेम्स कैम्रियोन ओरिजनली अवतार मुई को 1999 में रिलीस करना चाहते थे बट उस टाइम पीड में जिन स्पेसिल इफेक्ट्स का इस मुई में यूस्ट किया जाता तो उससे अवतार मुई का बजट 400 मिलियन डॉलर हो गया था और कोई भी शूडियो कै दिया था और फिर लॉड ओफ दर इंग्स मुई में गोलम को देखने के बाद कैम्रियोन को लगा कि अब CGI और वी एफेक्स टेकिनोलजी इतनी प्रोग्रेस हो गई है कि वो इस मुई को बना सकें और फिर अफ़दार के शूटिंग कंपलीट होने के बाद इस मुई के हैं क्योंकि फिल्मिंग सेट पर यह सभी CGI से किया जाना था और इस ट्रैकिंग के दुराने सब भी एक्टर्स को इनके एक्टर के हिसाब से कॉस्टुम्स पहना कर इनसे सीन्स भी करवाए गए गए थे एक्टर जोई सालडानों को अपने क्याक्टर यानि नैतरी के हिसाब से एक एलियन टेल भी पहननी पड़ी थी एंड मुई में जितने भी एक्टर्स ने अवतार और नावस को प्ले किया है तो उनके लिए स्पेशल हेलमेस त्यार किया गए थे जिसमें लग कैमरा के मज से इन सबी क्लोज अप्स एंड फेशल एक्सपेशन को कैप्चर किया थ स्पेशल इनकी आइस को एन एत्री के सबी सीन्स को एक्टर जोई सेलडर ने खुदी परफॉर्म किया था और उनके हर एक सीन को कैप्चर करने और फिर उससे कंप्लेटर नावस के लिए लग बग एक साल लगा था और साथ इस मोई के लिए स्पेशल एक वर्चुल कैमरा क क्रीयेट किया गया था जिसमें जेम्स कैम्रियोन रियल टाइम भी फिल्मिंग के टाइम एक्टर्स को इनके अवतार फॉं में देख सकते थे जो कि बहुत ही एडवांस था और साथ यह एक्टर्स के सीन्स के बाद उनने दिखाय जाता था कि उनके परफॉर्मस अवतार फ क्रेट किया जाता था एंड मुई में नाय तरी जिस टाइप के कोश्चुम्स पहनती है तो इन्हें टाप रापो कहा जाता है जो कि मियान कलसर से इस्पार थी एंड नाव इसके गरेक्टर डिजार्ण और इन्हें कैसे तियार किया गया था इसके बारे में तो आगे बात हो जानते हैं पहले एक्टर सैम वोधिंटन के बारे में क्योंकि शाहिद ही आप में से किसी को पता हो कि अवधार मुई के ओडिशनिंग के टाइम सैम वोधिंटन अपनी कार में रहते थे क्योंकि इनके पास रहने के लिए प्रोपर हाउस भी नहीं था और जब इने जैक सू यूडियो बिल्कुल भी खुश्च नहीं था क्योंकि जैसा कि इस मुई का बज़र था तो उसी साब से वो इस मुई में एक जाने माने ओ बिग स्टार को कास्ट करना चाहते थे जिन में एक्टर मैड डीमन को भी ये रोल ओफर किया गया था जिसके बाद कैमरियों ने फो बोक्स ने एक्टर सैम वोजिंगन को एज जैक सूली अपरूव किया था एंड जैक के वीडियो लोगस के एकोड़िंग पैंडोरा पर ये पूरी स्टोरी या कह सकते हो पूरी मूवी 96 देस के अंदर होती है क्योंकि पैंडोरा पर आने के बाद जैक अपने फर्स्ट मूई में जैक के जिन पैली से लैक्स को दिखाया गया है तो एक्चल में इन्हें पोस्टाटिक से बनाया गया था एंड सैम वोजिंगन की रियल लैक्स को वीलचर की साइड में रखा जाता था जिनने बाद में पोस्ट प्रडक्शन के टाइम डिजिटली रिमूव किया जाता था और यहां तक कि मूई में डॉक्टर क्रेस को जिस से लिए दिखाया गया है तो एक्चल में यहीं भी कंप्यूटर जेनरेटेड़ से लिए इस से लिए प्रक्टिकल थे जिनने एक्चल में बनाया गया था तो आप अवतार मूई को 40% लाइब एक्शन and 60% photo or realistic CGI based movie कह सकते हो वैल दो ड्रेक्टर जेम्स कैमरियोन के एकोडिंग नावी इसका ब्लू कलर गोड विशन उसे इंस्पार है जिनके कहीं सारे अवतार्स है इससे कि आतिंग इस मुई का टाइटल भी इंस्पार्ड है और अवतार एक संस्क्रित वर्ड है जिसका मेनिंग इंकार्नेशन होता है जिसे रेपरेजेंट करते है मुई के एंड में जैक सूली को उसकी हुमन बोडी से नावी बोडी में रिया इंकार्नेट होते दिखाया गया है और मुई में दिखाये एन नावी लाइग्वज को especially इस solely इसपी मुई के लिए क्रिया किया गया था इसके लिए जेम्स कैमरे зм수 ने डॉक्टर पाॉल फरोमर को हायर किया था जिननो इनने नावी लाइग्वज के around 1000 words नीरा इन्नों की इया थे six laggard दिखाया गया है और साथ ही सभी actors को उनके perfect अफ़तार form में दिखाने के लिए इन सभी को एक heavy makeup process से भी गुजरना पड़ता था जिसमें इनके upper body को plaster type prosthetic से cover करके एक life cost process किया जाता था जिसके बाद इनका 3D scan करके हर एक actor के mouth और eyes वाले features को इनके अफ़तार faces में blend किया गया था ताकि इनकी हर एक छोटी ही छोटी facial expression को इनके अफ़तार कैक्टस में feature किया जा सके और नाविस को एक alien perspective से create करने के लिए कहीं different designs तियार और consider किये गए थे जिसमें नैतरी के design सबसे challenging था क्योंकि इस मुए का main upload जैक और नैतरी के love story पर फोकुस रहता है तो इसलिए इसे एक alien होते हुए भी more human and attractive look दे गई थी ताकि जैक नैतरी के तरफ naturally attract हो सके और नाविस की movements को totally different दिखाने के लिए movement को Terry notary को hire किया गया था जिनोंने समुई के हर एक actor को नाविस की तरह move करना सिखाय था जिसके लिए इन्हें actors के साथ individually and groups में भी काम करना पड़ता था और आल्सो इन्होंने समुई के कुछ creatures की movements को भी किया है जिनमें बैंसी को उड़ाना actors के लिए सबसे hardest work था जिसके लिए on set gimbal rigs तियार किये गई थी जिनके ओपर बैठकर actors ने अपने बैंसी वाले scenes को परफॉर्म किया था जो कि बिल्कुल भी असान नहीं था और बागे के foot animals को दिखाने के लिए on set गोडों का use किया गया था और इस मोई की shooting से पहले characters के designs को finalize करने के बाद दो random actors के साथ एक 27 seconds की clip त्यार किये गई थी ये देखने के लिए के actors final movie में कैसे लगेंगे और फिर इसे देखने के बाद ही अवदार मुई की real shooting स्टार्ट किये गई थी and visual effect team के according अवदार मुई की एक मिनट की footage रेंडर करने के बाद around 17 GB की होती थी और यहां तक यह सिर्फ एक सिंगल CGI scene और frame को रेंडर करने में 47 गंटे तक लग जाते थे और यह movie almost 3 गंटे गी है तो आप सभी easy से अंदाजा लगा सकते हो कि इस पूरी movie को रेंडर करने में कितना time और storage लगी होगी पैंडरा जंगल के अपने फर्स ट्रीप के तुरा नों स्पैल में ने जो हैट पहनी होती है तो उस पर कुछ ब्रायली सिंबल्स बने होती है जिसका मेरिंग 1969 होता है जिस साल humans ने मून पर फर्स ताइम लेंड किया था और जब यह सब एमेंडन स्कूल में जाते हैं तो वहाँ पर ग्रेज एक बुक को उठाती है जिसका नाम दालोरेक्स होता है और इस बुए के स्टोरी भी अवधार मूई से सिमिलर है जिसमें humans अपने फाइदे के लिए beautiful trees and mystical creatures से भर एक forest को destroy करते थे हैं और अवधार में दिखाए कि इन beautiful mountains का design से एक्च्वल में साथन चाइना के mountains से inspired था जिसे इस मुई के बाद से अवधार हैललुया mountain भी कहा जाता है और मुई में जैक का जुलनिक पोर्ड होता है तो उसकी सिर्फ अपर बोड़ी को scan करता है क्योंकि इसकी lower body unresponsive थी और साथी जब जैक अपने अवधार phone में फर्स टाइम नैत्री के साथ पैंडोरा जंगल में जाता है तो उस टाइम वूट सप्रैड उसकी legs को छोड़ कर उसके हर एक बोड़ी पार पर बैटे होते हैं जैसे कि इने जैक की real body के बारे में पता हो और शाहिद ही आप में से किसी को पता हो बड़ इस movie में एक masturbation जोग भी है क्योंकि movie के starting में जब जैक फर्स टाइम अपने वतार बोड़ी में अपनी ponytail को देग रहा होता है तो इस टाइम डॉक्टर ओगुस्टीन उससे कहती है तो ये common joke है जिसमें teenage बच्चों mainly boys को कहा जाता है कि एगर वो ज़्यादा हिलाएंगे तो उनकी आँखे कमजोर हो जाएंगी ताकि उनकी masturbation की आद को छुटाय जा सके और मुई में हमें दिखाया भी ज़्यादा है कि नावी मैटिंग के दुरान अपने minds को link करने के लिए अपनी ponytails का use करते हैं वैल अफ़दार से पहले ट्रेक्टर जेम्स कैमरियों ट्वंट्रेस सेंस्री फोक्स ने मिलकर टाइटेनिक मुई को बनाया था जो कि अफ़दार से पहले वर्ड की हाइस्ट ग्रोसिंग मुई थी विद अराउंट टू पॉइंट बिलियन डॉलर बट फिर भी फोक्स टूट्य अफ़दार मुई के बजट को लेकर डरा हुआ था जो कि रांट 283 मिलियन डॉलर के आसपास चला गया था जो कि 2009 के इस साब से बहुत ही जाना था और फिर फोक्स को दिलासा देने के लिए जेमस कैमरी ने उनसे ये प्रोमिस किया था कि अगर अफदार मुई फ्लोप हुई तो वो अपनी डिरेक्शनल फीस भी नहीं लेंगे और अगर अगर आपको ब्लैक पैंथर वकांडा फॉराय मुई से जुड़े ऐसे कमाल के 30 facts के बारे में जाना है तो आप सम मेरी इस वीडियो को जुरूर देखना इसमें मैंने इस मुई के इडियों डिटेल्स वो कांडा एंटा था